आप मुल कहां पे हैं? सर मैं रांची जालथन के बहार कोई दोस्त बनाए यहां? जी बहुत सारे बनाएं किस राज्य के? सर योपी के हैं और मैं जिस कॉलेज में हूँ वो बाला जी मंदिर चलाती है तो वहां पे बहुत सारे मेरे तल्गू दोस्ती बनाएं आपने सिखाई और एक दोस्त नहीं आपने सिखाई और पहारी हो तो पहारी हो तो पहारी हो जाते हैं को यह रहा है तो दोस्कों बताईए गुर्जा कहना चाहिए अठीज पर देग लेगा अपना प्रक्रशा का फैदा लिया है अगर आप किसी चीज से बहुत एटेश हो जाते हैं तब तनाव की शुरूँ आते हैं लेकिन आप डिटेज रहते हैं और एक करतब भाव से काम करते हैं तो तनाव करी गुंजाईश बहुत कम हो जाते हैं नहीं होता ऐसे नहीं होता है और इसलिए कोशिश करनी चाहिए डिटेश्मेंट के से आयस होगा बड़ा कठीन काम है लेकिन और वो आपको संतुलित रखता है जो बड़ता आपका वर्चेस होए सर उसके पीछे क्या राया है उसका तारण आप लोग है इस देश के लोगों का विश्वास हो गया है कि भारत के युवाँ उसके पारास तैलेंट है और वो दुनिया के काम आ सकती है इस विश्वास बंड़ा है हमारे देश के गाउम में बहुत टालेट है लेकिन अब उनको अंग्रेजी का सवभाग है नहीं मिला तो कहीं आकर रूप जाते हैं अब देके स्पोर्ट में हमारे बच्चे आकर आ रहे है तो हमारे लोगों ने कुरू में मजा को लाई तुमसे अंग्रेजी में पुज़ अब उसका काम स्पोर्स में है उसका अग्रीजी में जब आ रहा है तो अच्छा जवाब दिये कुछ बच्चों ने और आमने जिखाओ का गाउं के बेच्चे स्पोर्ट को काम पर रहे हैं लेंग्वेज हमारे यहां बैरियर नहीं बढ़नी चाहिए अजा आत्में से कभी किसी ने प्रोग किया है किसी सब्सक्राइब एक भी रुप्या कैश जेव में लिए बिना साथ दिन तक साथ दिन तक कैश को हाथ दे लगाएं किसा किया प्रोग को आपने अपने ब्लॉग को शायर करना को लोगों के लिए बड़ा अश्य होता है मैं जब दुनिया को बसा किसी करना मन की जौग क्रियेटर बना से लिए यह सब्सक्राइब आपको उसके लिए थैंकर आप जो आपने दो आजार सोला में आर्पीड ड़ुड एक प्लाएं के लिए इससे पहले जो था नाइटी नाइटिफाइफ तक था बड़ इतना इंप्लिमेंटेशन नहीं था प्रिंसिपल उन्होंने भी आपको याद किया है वो फुट मैं हर्जी का बुरीं की फैलाने की बात करती है मालू मैं मने एक मिशन लाइफ लाइफ की तरफ लोगों को जोगना चाहिए और लो पैनेट पीपर, P3 मूमेंट ऐसा एक सम्मू बनाना चाहिए अब देखे मुझे भी हर्यान के बच्चों का पता चला वो अपने गाउं से शुवे पांच बज़े उठके बगल के गाउं में आते हैं अब पूरे गाउं के सवाई वश्चे अब अब किया जा सकता है तो अमने बोड लेना है तो सरकार दवाई देती हैं वो दवाई उसको पहुंचानी है शे महने तक उसको खाने के बुछ नहीं है उसको बारंच करना है शे मिने में कला जाता है तो उसको हम बहुत बड़ी मदद देश के नौजवान ताहे करें कि हमें टीवी मुक्त भारत बनाने में युक्तान करना है